नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। वीडियो की शुरुआत करेंगे और बात करेंगे राजस्थान की सियासत की। आपको बता दें कि राजस्थान में अब सियासत एक बार फिर से गर्मा गई है, जहां एक और कांग्रेस आला कमान ने एक लंबी बैठक के बाद लंबे समय से चले आ रहे पायलट गहलोत विवाद को खत्म किया, दोनों के बीच की कलह को सुलह में बदला। तो वहीं दूसरी ओर अब कांग्रेस को एक और बड़ा झटका लग चुका है। दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ashok gehlot के खिलाफ आपराधिक मानहानि का मुकदमा दर्ज हुआ है, जिसके बाद अब कांग्रेस की मुश्किलें राजस्थान में और ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई देंगी। बता दें कि दिल्ली के rouse avenue court में 6 जून को सुनवाई भी होनी है। इससे पहले भी सुनवाई हुई थी, जिसमें कोर्ट ने पुलिस को पूरे मामले की रिपोर्ट सबमिट करने के आदेश दिए थे, जिसे आज सबमिट कर दिया गया। और इसके बाद अब कोर्ट ने ashok gehlot पर दर्ज किए गए मानहानि के मुकदमे में सुनवाई के लिए 6 जून की तारीख दी है, जिसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि शायद अगर कांग्रेस नेता rahul Gandhi की तरह मानहानि मुकदमे में ashok gehlot भी दोषी करार किए जाते हैं तो क्या उनकी भी सदस्यता रद्द हो सकती है। और जिस तरह से लगातार नए मुख्यमंत्री को लेकर के कयास लगाए जा रहे थे कि सीपी जोशी या फिर ashok gehlot में से किसी एक को हाईकमान मुख्यमंत्री बना सकते हैं, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष के पास जो पद की मांग सचिन पायलट की तरफ से की गई। लेकिन अगर ashok gehlot दोषी करार हो जाते हैं, उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाता है, तो क्या उसके बाद सचिन पायलट का रास्ता साफ हो सकता है? क्या सचिन पायलट मुख्यमंत्री बन सकते हैं? क्योंकि आपको बता दें कि हाईकमान ने सचिन पायलट को यह भरोसा तो दिलाया है कि अगर आगामी विधानसभा चुनाव में दोनों नेताओं के नेतृत्व में कांग्रेस जीत दर्ज करती है तो सचिन पायलट की जो मांगे हैं उन्हें पूरा किया जाएगा और जो उनकी उम्मीदें हैं उनका भी ख्याल जो कांग्रेस के हाईकमान है वो रखेंगे। ये भरोसा कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और rahul Gandhi ने सचिन पायलट को दिलाया है। अब इसी बीच लगातार ये दावा किया जा रहा है कि ashok gehlot पर जो मानहानि का मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसमें 6 जून को सुनवाई होनी है, शायद सचिन पायलट के लिए एक खुशखबरी हो सकती है। हालांकि अगर ashok gehlot सत्ता से बाहर हो जाते हैं, अगर वो चुनाव में नहीं उतर पाते हैं तो इससे कांग्रेस को नुकसान भी होगा। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं जो मांग लगातार हाईकमान से सचिन पायलट के समर्थक करते हुए दिखाई दे रहे थे, अब उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचेगा सचिन पायलट का। हालांकि नाम यहां पर डोटासरा का भी आता हुआ दिखाई दे रहा है कि गोविंद सिंह डोटासरा को मुख्यमंत्री बनाया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा का जो झुकाव है वो डोटासरा की तरफ देखने को मिल रहा है, लेकिन प्रियंका गांधी और rahul Gandhi का झुकाव सचिन पायलट की तरफ देखने को मिल रहा है। और अगर ऐसे में ashok gehlot की आपराधिक मानहानि मामले में दोषी करार किए जाने के बाद सदस्यता रद्द होती है तो शायद सचिन पायलट के लिए एक खुशखबरी हो सकती है। शायद सचिन पायलट को जो पद अभी तक नहीं दिया गया था, जो मुख्यमंत्री पद उन्हें अभी तक नहीं सौंपा गया था, शायद वो ashok gehlot के इस्तीफे के बाद या यूं कहें उनकी सदस्यता रद्द होने के बाद सचिन पायलट को दिया जा सकता है। हालांकि ये सिर्फ और सिर्फ कयास है, दावा नहीं किया जा सकता। हालांकि आपकी क्या राय है, क्या कांग्रेस हाईकमान को राजस्थान में सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बाकी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें Next9news। नमस्कार।